हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आज Gajar ka Halwa बना रही हूँ। देखो ये कि देखने में कितना अच्छा और स्वादिष्ट लग रहा है। तो मैं जब भी बनाती हूँ मैं इसी तरह से बनाती हूँ। चलो आपको भी दिखाती हूँ मैं कैसे बनाती हूँ। और यह मेरी तरह बनाओगे तो हलवा इतना स्वादिष्ट और अच्छा बनेगा। मैंने इसमें दूध और मलाई दोनों ऐड किया है। तो चलिए फिर बनाते हैं इसको। सबसे पहले मैंने गाजर को बहुत अच्छे से धो लिया था। इसको एक एक अच्छे अच्छे से गाजर पकड़ पकड़ अच्छे से धो लेंगे इसको। चलिए धो लेते हैं पहले इसको। ये देखिए मैंने सारी गाजरों को बहुत अच्छे से धो लिया है। ये लगभग डेढ़ किलो गाजर है। चलो अब इसको छील लेते हैं और इसको एक बड़े बर्तन में छील छील के और काट के अच्छे से रख लेते हैं। चलो फिर छीलते हैं इसको। ये देखिए ऐसे करके इसको छील लेंगे और इसके दोनों सिरे को थोड़ा थोड़ा काट लेंगे। इससे क्या है ना, ये इसके जो आगे और जो पीछे का हिस्सा होता है थोड़ा अच्छा नहीं लगता है गाजर के हलवे में। तो इसको अच्छे से छील लेंगे और दोनों तरफ से काट लेंगे। ये देखिए ये जो ऐसे रोए से हो रहे हैं इसमें, ये छोटे छोटे जो रोए होते हैं ना इसमें, ये इनको ना अच्छे से छील लो। छील के ये और अच्छी अच्छे से हलवा बनता है। देखो इतना सारा इसमें कचड़ा निकला हुआ है। ये डेढ़ किलो गाजर थी, इसमें से इतना तो कचड़ा ही निकल गया है। अब ये इसको मैं कद्दूकस, अब मैं कद्दूकस ले रही हूँ। कद्दूकस ये जो ये वाला साइड है ना, जो अभी दिखाया था, उसी साइड से हम कद्दूकस करेंगे, क्योंकि इससे करेंगे तो इससे गाजर अच्छे से कद्दूकस होती है और Gajar ka Halwa भी थोड़ा अच्छा टेक्सचर आता आ जाता है इसका। चलो फिर इसको कद्दूकस कर लेते हैं।
ये देखो मेरी इस यहाँ गुड़िया आ गई थी। ये मेरी बहुत प्यारी गुड़िया, बिल्कुल शैतानी शैतानी नहीं करती और मुझे परेशान भी नहीं करती। ये बस ऐसे ही, इसका भाई है वो स्कूल चला जाता है तो ऐसे ही खेलती रहती है। ये देखिए मैंने ये कद्दूकस कर लिया है इसको, इतनी कद्दूकस करके इतनी गाजर निकली हुई है। चलिए फिर इसको अब बनाते हैं। सबसे पहले मैंने गैस जलाया, गैस पे कढ़ाई रख दी। कढ़ाई रखने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाला है, देसी घी। अब इसको थोड़ा सा मेल्ट हो जाने देते हैं। ये देखिए यहाँ मेल्ट हो गया है। अब इसमें क्या है, ये गाजर डाल देते हैं। ये इसमें मैंने गाजर डाल दी है। वो क्या है ना, कढ़ाई छोटी थी और गाजर थोड़ी ज़्यादा हो गई थी, आ, थोड़ा अंदाज़ नहीं लग पाया कि इसमें ये, मुझे लग रहा था कि इसमें ये सारा बन जाएगा, लेकिन गाजर ज़्यादा हो गई और कढ़ाई छोटी हो गई। चलो कोई ना, देखते हैं, पर इसमें बन जाएगा। थोड़ा धीरे धीरे और आराम से संभाल के करेंगे तो अच्छे से बन जाएगा। देखिए यहाँ पे ये गाजर अच्छे से फ्राई हो गई है, इसमें पानी सूख गया है। अब देखो इसमें कहीं पानी नहीं है, तो इसमें अब हम दूध ऐड करेंगे। पहले इसको अच्छे से देख लेंगे इसमें पानी तो नहीं है, अच्छे से भुन गई हो, अच्छे से में पानी बिल्कुल सोख लिया हो इसको, पानी को। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। ये मैंने एक लीटर दूध लिया है और एक कटोरी से थोड़ा कम मेरे पास मलाई थी, वो मैं ऐड नहीं कर पाई हूँ। ये मैंने इसमें एक लीटर दूध डाल दिया। मैंने मलाई तो ऐड की थी, उसका मैंने वीडियो बनाया था, जो रिकॉर्ड किया था वो रिकॉर्ड नहीं हुआ, इस वजह से मैंने इसमें लास्ट में ये जब दूध सारा सूख गया था ना औंटते औंटते, उसके बाद इसमें मैंने मलाई ऐड की थी। अभी इसको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो क्या है ना ये नीचे से ना थोड़ा सा कभी कभी जल जाता है, तो इसको लगातार हम चलाते रहेंगे। देखिए इसमें उबाल आने लगा है। ये ऐसे उबलते उबलते और ये दूध बिल्कुल सूख जाएगा। तो इसमें क्या है ना, मावे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें।
बहुत सारे लोग मावा भी डालते हैं, कोई मलाई से भी बनाता है। तो मेरे पास तो एक, एक कटोरी से कम मलाई रखी थी, तो इसलिए मैंने एक लीटर ही दूध लिया। अब यहाँ पे मैं मलाई ऐड कर दी थी। उसके बाद मैंने इसको इसमें चीनी डाली है। मैंने डेढ़ किलो डेढ़ किलो गाजर में एक लीटर दूध और थोड़ी आधी एक कटोरी से कम मलाई, इसमें मैंने एक कटोरी चीनी ऐड की है। फिर आप देख लीजिए, आपको अगर जैसे ज़्यादा मीठा खाना पसंद हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, लेकिन इतनी चीनी काफ़ी है। इससे क्या है ना, हलवा खाने में ऐसा नहीं लगता, ज़्यादा मीठा हो जाए तो खाने की इच्छा नहीं करती, ऐसा नहीं होता। इससे क्या है ना, एकदम अच्छा जितना मीठा चाहिए उतना आराम से हो जाता है। फिर आप देख लीजिए, अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो अब आप अपने हिसाब से डाल लीजिए, कम पसंद है तो थोड़ा कम डाल लीजिए। अब इसको अच्छे से मिला देंगे चीनी को। ये देखिए, ये बहुत सारा था इसमें, ये कढ़ाई थोड़ी छोटी थी ना इसलिए ऐसा हो गया। ये मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं थोड़े, इसको मैंने अच्छे से काट लिया है। अब देखिए, ये औंटते औंटते इसको चलाते चलाते दूध को देखो ये सारा दूध सूख गया है। ये देखिए आप, इसमें देखिए थोड़ा थोड़ा साइड से कुछ ऐसे लग रहा है जैसे घी थोड़ा रिलीज़ करना चालू कर दिया इसने। अब इसमें क्या है ना, हम थोड़े जो ड्राई फ्रूट मैंने काटे थे ना वो इसमें सारे डाल देंगे। इसमें इलायची थी, काजू थे, बादाम थे और इसमें किशमिश थी, ये मैंने डाला है इसमें सारा। देखिए अब इसको कुछ देर और पकाएंगे तो फिर क्या है, ये साइड से ना ऑयल रिलीज़ करना चालू कर देगा। देखिए ये ऑयल साइड से निकल रहा है ना, इसका मतलब ये पक गया है। इसके थोड़ा और चलाएंगे दो मिनट। देखिए ये हमारा Gajar ka Halwa बनके तैयार है। बनाइए मेरे तरीके से और फिर बताइए कि कैसा बना है। तो अभी के लिए यही, बाकी बाय बाय।